सच्चिन तेंदुकर 24 साल बाद फिर संभालेंगे भारते टीम की कप्तानी दिगज टीमों से लेंगे लोहा क्रिकेट के भगवान सच्चिन तेंदुकर ने साल 2013 में क्रिकेट को अलविदा क्या दिया था वे 11 सालों से इंटरनेशनल क्रिकेट से दूर हैं इस बीच सच्चिन तेंदुकर को लेकर बड़ी खबर सामने आई है दरसल सच्चिन तेंदुकर की क्रिकेट के मैदान पर वापसी होने जारी है सच्चिन की ये वापसी और भी ज़्यादा दिलचेश इसले भी होने जारी है क्योंकि वे बतौर कप्तान इंटरनेशनल कमबेक करने जा रहे हैं दरसल एक नए टूनामेंट का आगाज होने जा रहा है जिसमें सच्चिन तेंदुकर भारत टीम की कमान सभालते वे नजराएंगे इस नई लीग का नाम है इंटरनेशनल मास्टर लीग जिसका 17 नवेंबर से आगाज होगा इस लीग में भारत के अलावा शिलंका, उस्टेलिया, इंग्लेंड, साउथ अफरिका और वेस्टर डीस की टीम भी शिरकत करेगी